Good evening and welcome to the chemical science. तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम Wolff Kishner reduction. तो जैसा कि इस रिएक्शन के नाम से ही पता चल रहा है कि इस रिएक्शन में हमारी रिडक्शन होगी। तो चलिए देखते हैं कि ये रिएक्शन कैसे होती है, क्या होता है इसमें। तो सबसे पहले रिएक्शन में हमारे पास क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास होना चाहिए उसमें एल्डिहाइड या फिर कोई कीटोन ग्रुप, और फिर फिर उसके बाद क्या देखेंगे, उसमें होना चाहिए हमारे पास हाइड्रोजन, उसका फार्मूला ये रहा N H two N H two. और ये रिएक्शन जो होती है in the presence of base, ये बेस नीचे लिखा हुआ है in the presence of base, and उसमें हीटिंग कंडीशन भी होगी। तो ये इतनी कंडीशन हमें देखना है। उसमें हमारे पास एल्डिहाइड कार्बोनिल देखना है, हाइड्रोजन देखना है, रिएक्शन जो होगी बेस के प्रेजेंस में होगी। तो हम समझ जाएंगे कि ये Wolff Kishner reduction रिएक्शन है। तो अब देखते हैं हम रिएक्शन। ये रहा है हमारे पास कीटोन ग्रुप, एल्डिहाइड या कीटोन होना चाहिए, तो यहाँ पर हमारे पास कीटोन है। ये रहा हाइड्रोजन और ये रहा बेस और ये रही हीटिंग कंडीशन। जब इससे हम रिएक्शन कराएं, इस कीटोन को इससे रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास ये प्रोडक्ट मिलेगा। अब ये प्रोडक्ट हमें कैसे मिला, अब इसको हम डिस्कस करते हैं मैकेनिज्म से। चलिए देखते हैं इसकी मैकेनिज्म। सबसे पहले हम अपना लेते हैं कीटोन वाला ग्रुप। ये रहा हमारे पास आर वन, ये रहा R two, double bond O, ये हमारा कीटोन। प्लस हम इसको कराते हैं सबसे पहले हाइड्रोजन से, N H two N H two. जब हम इससे रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास क्या होगा। हाँ, तो इस वीडियो को देखने से पहले, इस रिएक्शन को देखने से पहले आप बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन या फिर शपीरो रिएक्शन दोनों एक जैसी हैं, उसको आप देख कर आइएगा, क्योंकि ये जो दोनों मिक्स किया जा रहा है यहाँ पर, उसमें हम मिक्स कर चुके हैं। तो वहाँ पर इन दोनों की रिएक्शन, इन दोनों इसमें कैसे मिक्स होते हैं, फिर ये कैसे होता है, ये उसकी मैकेनिज्म में दिखाया गया है। तो अब हम यहाँ पर इसको करेंगे थोड़ा सा शॉर्ट में। तो यहाँ से हम ओ को निकालेंगे और यहाँ से एच को। जब हम इसको यहाँ से माइनस एच टू को निकाल देंगे तो ये डबल बॉन्ड जो हो इस एन से जुड़ जाएगा। अगर आप इसको डिटेल जाननी है तो आप बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन की वीडियो देख लेंगे। तो ये डबल बॉन्ड इससे जुड़ जाएगा, यानी कि अब ये सी डबल बॉन्ड एन, यहाँ पे ये रहा ये जो आर वन, ये are to, और इससे ये डबल बॉन्ड, अब ये वाला एन जुड़ेगा, इससे ये वाला एन, और फिर इस एन से जुड़ा इस ये एन, फिर इस एन से जुड़ा हुआ एक एन एच टू, ये रहा एन और इससे जुड़ा हुआ एन एच टू, दो एच इधर की साइड। ठीक, अब इसके बाद हम करते हैं, इसके बाद है हमारे पास बेस। अब इसको करते हैं हम बेस के प्रेजेंस में, ओ एच माइनस के प्लस, यहाँ से K plus O H minus, O H minus करते हैं बेस से। तो अब ये बेस क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस को निकाल लेगा, तो इस नाइट्रोजन पर आएगा माइनस चार्ज, और यहाँ से ए ओ एच माइनस, यहाँ से माइनस एच टू ओ निकल जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद हमारे पास यहाँ पर क्या होगा, थोड़ा सा हम रिएक्शन को नीचे लिखते हैं, चलिए यहीं पर करते हैं। ये रहा आर वन, ये रहा आर टू, ये रहा डबल बॉन्ड एन, फिर इस एन से लगा ये एन, इस एन पर आया माइनस चार्ज और इधर एक एच लगा हुआ है, ये रहा एक एच और इस पर आ गया माइनस चार्ज। अब अगले स्टेप में होगा कि अब ये वाला माइनस इस साइड देकर अपना ये माइनस से इधर इधर बॉन्ड बनाएगा, और जैसे ही एक बॉन्ड इधर इस नाइट्रोजन को मिलकर इधर एक बॉन्ड बनेगा तो इसे एक बॉन्ड में एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा और इसे एक इलेक्ट्रॉन इधर से जाना चाहिए, तो ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव हो जाएगा, इस पर आएगा माइनस चार्ज और इधर आ जाएगा डबल बॉन्ड, ये नाइट्रोजन पर कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर कुछ होगा कुछ इस तरह का, ये हो जाएगा आर वन, ये हो जाएगा आर टू, डबल, ये डबल बॉन्ड नहीं अब सिंगल बॉन्ड हो जाएगा ना, क्योंकि इस पर आ रहा है माइनस चार्ज, ये हो जाएगा एन, इस पर आ गया माइनस चार्ज। अब ये एन जुड़ेगा इस एन से डबल बॉन्ड के थ्रू, ये जुड़ेगा इस एन से डबल बॉन्ड के थ्रू, और इस एन के पास हमारे पास क्या है अभी एक एच, और ये माइनस से अपना बॉन्ड बनाए तो वो हो गया न्यूट्रल। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा हमारे पास, अब हम इसको करा देते हैं, यहाँ से एच टू को निकला तो एच टू को करा देते हैं, एच टू को कराएंगे तो यहाँ से एच प्लस आएगा, इससे ओ एच माइनस और एच प्लस, तो एच प्लस यहाँ से आ रहा है तो एच प्लस जो है वो इस आकर इस माइनस से लग जाएगा, तो हमारे पास हो जाएगा, ये हो जाएगा आर वन, ये हो जाएगा आर टू, और इससे लगा हुआ इधर एन है, फिर इस एन से लगा हुआ इधर डबल बॉन्ड एन है, फिर इस एन से लगा हुआ इधर एक एच है, और इस माइनस से आकर ये वाला एच लग जाएगा, तो ये वाला एक एच इधर आ जाएगा। ठीक, अब इतना हो गया। अब इसके बाद होगा हमारे पास फिर से, फिर हम बेस से करा देते हैं इसको रिएक्शन, इसके बाद हम इसको फिर बेस से करा देते हैं, फिर इसके बाद इस नाइट्रोजन के पास अभी भी एक हाइड्रोजन बचा हुआ है, तो ये वाला बॉन्ड इस तरह से ब्रेक होगा और यहाँ से एच प्लस निकलेगा, एच प्लस आ गई इसे हटा करके यहाँ से माइनस एच टू को निकाल देगा। ठीक, अब इस नाइट्रोजन पर माइनस, बाकी जो जैसा वो वैसा ही रहेगा। तो ये रहा हमारे पास आर वन, ये रहा आर टू, ये रहा हमारे पास ये नाइट्रोजन, और इधर रहा एक हाइड्रोजन। अब क्या है, इस नाइट्रोजन से लगा हुआ double bond N, double bond N, अब इस एन पर आया हमारे पास माइनस चार्ज। ठीक, इतना हो गया। अब इसके बाद हमारे पास होगा, अब ये माइनस फिर से इस नाइट्रोजन से इधर बॉन्ड बनाएगा, और जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन इसे मिलेगा तो इसका एक इलेक्ट्रॉन इधर से चला जाएगा, और जैसे ये इधर अपना बॉन्ड बनाएगा तो ये नाइट्रोजन न्यूट्रल हो जाएगा, और इसे एक इलेक्ट्रॉन मिला, इसका एक इलेक्ट्रॉन गया तो इस पर कोई फर्क नहीं, यहाँ से माइनस एन टू निकल जाएगा, माइनस एन टू न्यूट्रल निकलेगा ना, माइनस एन टू निकल जाएगा, कोई चार्ज नहीं होगा एन टू पर। और यहाँ पर एक माइनस चार्ज आया, ये हो जाएगा आर वन, ये हो जाएगा आर टू, इधर की साइड एच है और इधर आ गया हमारे पास एक माइनस चार्ज। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इसको फिर से एक बार एच टू ओ से करा देंगे। यहाँ से एच प्लस आएगा, इस एच टू ओ से एच प्लस आएगा, एच प्लस और एच माइनस है तो एच प्लस आकर इस माइनस पर माइनस वाले कार्बन पर अटैक करके वहाँ पर जुड़ जाएगा। ये हो जाएगा आर टू, ये हो जाएगा आर वन, एक एच पहले जुड़ा है और दूसरा एच प्लस आकर इधर जुड़ जाएगा। तो ये देखिए ये रहा हमारा प्रोडक्ट। तो देख लीजिए आप एक बार, हो रही इसकी रिएक्शन और ये रही इसकी मैकेनिज्म। अगर अब भी आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हाँ, तो इस रिएक्शन का नाम था रिडक्शन। तो रिडक्शन कैसे होता है, आ, पिछली रिएक्शन किसी, किसी ना किसी वीडियो में ये थोड़ा सा बताया गया है। चलिए एक बार फिर से देखते हैं। जब ऑक्सीजन हमारा किसी कंपाउंड में जो हमारे पास मॉलिक्यूल होता है उसमें ऐड होता है तो होता है हमारा ऑक्सीडेशन, लेकिन ये जो हमारे पास कार्बोनिल है इससे ऑक्सीजन हमारा निकल रहा है। तो देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन निकल कर दो एच लग रहे हैं। जब ऑक्सीजन हमारा निकलता है तो उसमें होता है हमारा reduction, addition of hydrogen oxidation, removal of oxygen reduction, या फिर हम कहें एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ये होता है हमारा रिडक्शन। अगर हमारा कहीं से हाइड्रोजन रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन तो वो होता है हमारा ऑक्सीडेशन। इसकी डिटेल आप जानने के लिए आप पिछली किसी किस वीडियो बताया मुझे नहीं पता, लेकिन मैं यहाँ पर तो बता दिया हूँ। अगर किसी मॉलिक्यूल में हमारा ऑक्सीजन निकलता है तो होता है रिडक्शन, अगर कहीं पर ऐड होगा तो होता है ऑक्सीडेशन। तो यहाँ से हमारा ऑक्सीजन निकल कर हाइड्रोजन लग रहा है, यानी कि ऑक्सीजन निकल रहा है तो हमारा होगा इसमें रिडक्शन। चलिए ये तो हो गया रिडक्शन का पार्ट, ये हो गई हमारी मैकेनिज्म। अब देखते हैं इसका थोड़ा सा शॉर्ट ट्रिक जैसे हमें करनी है। तो शॉर्ट ट्रिक हमें क्या करना है, हमारे पास जो भी कार्बोनिल ग्रुप है, मतलब एल्डिहाइड या फिर कोई कीटोन वाला ग्रुप होगा, उसके ऑक्सीजन को हटाकर इन दोनों डबल बॉन्ड को अलग अलग करके दोनों एच कर देंगे। यहाँ से इस इस ऑक्सीजन को यहाँ से हटाकर यहाँ पर दो दो डबल बॉन्ड जो है, उस डबल बॉन्ड है उसको हम सिंगल सिंगल करके दोनों एच से जोड़ देंगे। अब कैसे करेंगे, अब इसको हम देखते हैं, एग्जाम्पल से ही देख लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल। तो अब हम देख लेते हैं कुछ और एग्जाम्पल शॉर्ट ट्रिक्स, चलिए देखते हैं। यह रहा हमारा पहला एग्जाम्पल, इसको कराना है हमें N H two, N H two, N H two, यह रहा हमारा हाइड्रोजन, यह रहा बेस और यह रही हीटिंग कंडीशन, हाइड्रोजन बेस और ये रही हीट, और यहाँ पर एथाइलिन ग्लाइकॉल दिया गया है। बस हमारे पास ये जो जो हमारे पास मेन चीज़ें हैं उसे हम देख लेंगे, वो है तो हम समझ जाएंगे कि ये हमारी Wolff Kishner reduction रिएक्शन है।
चलिए अब हम देखते हैं, अब हमारे पास ये रहा, अच्छा इसमें देखेंगे हमारे पास दो दो कार्बोनिल ग्रुप है, तो हम किसको हटाएंगे, किसको हटाकर दो एच लगाना है। तो अगर आपने ध्यान से अगर वीडियो को देखी हो तो मैंने कार्बोनिल कंपाउंड को नहीं कहा था, मैंने कहा था एल्डिहाइड या फिर कोई कीटोन ग्रुप। तो इसमें एल्डिहाइड और कीटोन कौन है, तो ये रहा हमारे पास कीटोन ग्रुप, ये वाला कार्बन। लेकिन ये वाला कार्बन जो है वो एल्डिहाइड नहीं है ना, ये तो कीटोनिक है, ये हमारे पास एसिडिक ग्रुप, एसिडिक है, कार्बोक्सिलिक एसिड वाला कार्बोनिल है। तो ये वाला हमारा रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, हमारे पास कीटोन वाला करता है, कीटोन या फिर एल्डिहाइड वाला। तो ये रहा हमारे पास कीटोन, तो ये वाला ओ है यहाँ से निकलेगा, यहाँ से एच टू यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से आप माइनस एच टू चाहे निकाल सकते हैं, और ये दोनों बॉन्ड अलग होकर दोनों एच से जुड़ जाएंगे। चलिए देखते हैं कैसे जुड़ेंगे। इधर क्या जुड़ा हुआ भाई, O P H, one two three four five, one two three four five, इधर रहा ओ एच, इधर रहा ये डबल बॉन्ड ओ एच, और इधर से इसको हमने गायब करके दो एच लगा दिया। बस यही करना है हमें, <clears throat> ऑक्सीजन को हटाकर दो एच लगा देना है, डबल बॉन्ड से नहीं, सिंगल सिंगल बॉन्ड से दोनों को, क्योंकि हाइड्रोजन तो एक का बॉन्ड बनाएगा ना। अब देखते हैं हम दूसरा एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल में हम खोजेंगे पहले उसमें क्या ढूंढना में कीटोनिक ग्रुप या फिर कोई एल्डिहाइड मिल जाए। तो ये रहा हमारे पास ये वाला कार्बोनिल कंपाउंड जो कि हमारा एक कीटोन है, तो एक तो ये रहा, और एक हमारे पास यहाँ पर भी दिख रहा है कि यहाँ पर भी हमारे पास एक कीटोन कार्बन है। तो इसमें क्या होगा, जब हम anhydrous N H two N H two है, तो हमारे पास N H two N H two hydrazine है, बेस है, और ये रही हीटिंग कंडीशन 23 डिग्री सेल्सियस, ये 12 आवर 12 घंटा एथाइलिन ग्लाइकोल इसमें भी दिया गया। हमारे पास मेन यही थी, हाइड्राजीन बेस हीटिंग कंडीशन ये दी गई है, इतना काफ़ी है। अब हम इस कार्बोनिल को या फिर इस कीटोन को, इस कीटोन को, दोनों में से किसको करेंगे, तो ये भी कीटोन है, ये भी कीटोन है, इसमें दोनों रिड्यूस हो जाएंगे। जब हम इससे कराएंगे रिएक्शन तो ये दोनों रिड्यूस हो जाएंगे, दोनों पर हाँ, यहाँ पर, यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन, यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन लग जाएगा। चलिए पूरा बना दें, चलिए बना लेते हैं। उसी दो, दोनों ऑक्सीजन को हटाकर हमें क्या करना है, बस दो दो हाइड्रोजन लगाना हमें। इधर ये रहा एबव दी प्लेन, इधर एक रहा ये बिलो दी प्लेन। चलिए इसके बाद देखते हैं हमारा यहाँ पर कितना बॉन्ड है। इधर रहा ये one two three four, four के बाद हमारे पास दो बॉन्ड ऐसे लगेंगे, तो वन टू थ्री, ये रहा हमारे पास वन टू थ्री फोर और उसके बाद यहाँ पर रहे ये दो बॉन्ड इस तरह से। अब यहाँ पर जितना हाइड्रोजन एबव बिलो आप दिखा लेंगे, यहाँ पर ये रहा हमारे पास, ये दो हाइड्रोजन आके लग जाएगा यहाँ पर, और दो हाइड्रोजन आकर हमारे यहाँ यहाँ पर लग जाएगा। और इधर एबव दी प्लेन हमारे पास क्या है, O A C O A C O A C. इधर हमारा बिलो दी प्लेन एच है, इधर हमारा एबव दी प्लेन एच है, इधर बिलो दी प्लेन एच है, एकदम सही है। इधर भी हमारे पास बिलो दी प्लेन एच, इधर एबव दी प्लेन एच। तो हमारे यहाँ पर एच टू आ गया और यहाँ पर एच टू आ गया, ठीक। दोनों ऑक्सीजन को हटाकर हमने दोनों जगह पर एच टू लगा दिया। अब देखते हैं हम तीसरा एग्जाम्पल। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर कार्बोनिल ना होकर एन एन एच टू का, मतलब एक स्टेप में ये रिएक्शन हो चुकी है। जैसे कि हमारे पास कार्बोनिल होता है, ये हमारे पास कीटोनिक ग्रुप, और उसके बाद हम कराते हैं हाइड्रोजन से, तो अब ये एच टू निकलता है, फिर ये एन आखिर इससे अटैच्ड होता है, यानी कि जब इससे एन अटैच्ड हो जाएगा तो ये एक स्टेप बाद रिएक्शन होगी। और ये क्या है, एक स्टेप बाद वाला हमारे पास सबस्ट्रेट ही दिया जा चुका है। तो हमें क्या करना है, यहाँ से इसको पूरा हटाकर जो हमारे पास डबल वन ओ था हम उसको हटाकर दो एच टू कर रहे थे, तो यहाँ पर इसको हटाकर यहाँ पर भी दो एच टू कर देंगे। देखिए अभी बताते हैं कार्बोनिल वाला भी, ये रहा इधर, ये रहा इधर, और ये वाला रहा ये इधर एच, और ये रहा ये इधर एच। मैं ये कह रहा हूँ कि ये एक स्टेप बाद में दिए गया है। इधर देख लीजिए, जैसे कि ये रिएक्शन रही होगी कुछ इस तरह से, ये इस तरह से, और यहाँ पे रहा होगा ये कार्बोनिल कंपाउंड प्लस इसके साथ यहाँ पर N H two and N H two रहा होगा, ये एच टू, और यहाँ से ये ओ एच टू को निकल गया, यहाँ से ये निकल गया, फिर ये एन वाला आके इससे जुड़ गया, ये एन वाला आकर इससे जुड़ गया, इधर एन एन एच टू। तो इधर पहले ओ था, ओ को हटाकर हमें इन दोनों को एच टू करना था, वही हमने यहाँ पर कर दिया। <coughs> ये रिएक्शन जो थी वो एक स्टेप बाद में थी। तो ये हो गई हमारी रिएक्शन, देख लिया हमने, फिर देख लिया हमने मैकेनिज्म, अब देख लिया हमने एग्जाम्पल भी। तो Wolff Kishner reduction में बस इतना ही है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, खुदा हाफिज़।